Hello everyone, welcome back to our YouTube channel and एक बार फिर से हम लोग बात करने वाले हैं Reliance Power के बारे में Reliance Power काफी अच्छा शेर, बोलते हैं लोग बाग बहुत सारे YouTubers को बोलते हैं तो देखेंगे क्या है इसकी जो Fundamental से वो इतने Strong है या पिर नहीं तो Discussion करते है आज किस वीडियो में वीडियो को एंड तक जरूर देखना अभी बात करतें इस चेट का जो करेंट बार्किट के एफ है 473 क्रोड का देखने के लिए मिलता है हाला कि छोटे मोटे बिजनिस का जो तर्न वर होता है वो इससे ज्यादा देखने के लिए मिल जाता है एंड बात करते हैं इसकी जो book value है minus 297 तक देखने के लिए मिल रही है profit आप लोग को 131 कोड का loss देखने के लिए मिल रहा है पिछले तीन साल में growth में देखे तो minus 20% की sales growth दिखाई है price turning ratio नहीं है return of equity अवेलेबल नहीं है इस टॉक पी अवेलेबल नहीं है ROC अवेलेबल नहीं है एंड कंपनी कोई dividend आप लोग को pay नहीं करती पिछले तीन साल में जो profit है profit growth 25% profit growth भड़ता हो दिखाई दिखाई दिया है sales में growth दिखाई है ठीक है तो इस चीज़ को ऐसा ना समझे कि company profit में थी profit में है यहां पर बहुत सारे लोग confused हो जाते तो इस चीज़ को थोड़ सा समझिए और आगे चलते इसके analysis के उपर आप लोग company में बहुत सारी disadvantage देखने के लिए लोग इंटरेस्ट टेस्ट पूवर शेल्स ग्रोथ प्रमोटर सोलिंग कम हुई है ले देखने के मिलती है डेप्टर हैस company to 96 डेज पर मोटर होल्डिंग डिक्री पाइट थी पॉंट थी परसेंट अपने सेक्टर में सबसे नीचा आप लोगो देखने के मिलता है प्रमोटर सोलिंग 1.85 परसेंट तक की रह चुकी है यानि की जो रिलाइंस है जो प्रमोटर सेंगों खुद अपने company बार बरोसा नहीं है अब सबसे जो अचंबत करने वाली बात है जो पब्लिक है यानि कि आपकर हमारी डेस लोग हम लोग को 92% तक किस्टे खोल कर रखा है इस शेर में पंदरा लाग आप लोग को शेर होल्डर देखने के लिए मिलता है यानि की इन पंदरा लाग में से आप लोग माने के चलिए तेरा लाग जो लोग है वह सिर्फ आम पब्लिक है आपकर हमारी डेस लोग जो ने इस शेर में बिना कुछ सोचे समझे पैसे वाश कर रखा है अगर ऐसी कुछ समयाना अभी होती तो पर मोटर सोल्डिंग कम नहीं आज के ताइम में आप लोग को अच्छी काजी पर मोटर सोल्डिंग देखने के मिले होती हाला कि कुछ फैक्टर से में कुछ भी नहीं है आप खुद बताएए आज के टाइम में रिलाइंस कम्पनी के जितने एसेट्स थे वह कंपनी सेालाट कर चुकी है तो कहां से कम्पनी का ओपरेटिंग बिजनेस ओपरेटिंट नहीं हो रहा तो कम्पनी कहां से प्रॉफिट कमाकर देगे अपने शेयरोडर को थोड़ो सा रिलाइंस कम्यूकेशन को लेकर जो मित है कि आने व नहीं है कंपने सी मार्केट में निकाल रही कंपने सर्विसेज नहीं दे रही तो जब कंपनी को एक्टिविटी परफॉर्म नहीं करें वो अपने शिरूरों को पैसा कहां से लाकर देगे तो आप लोग इस चीज को थोड़ा सा बचिए इस चीज से मेरा किसी भी इंवेश्टमेंट एफी टेडिंग से कोई सब्मन नहीं है आप लोग का पैसा आप लोग के लिए बहुत ज़ाद इंपोर्टेंट है उसको अपने रिक्स पर अनिलाइस पर इंवेश्ट कीजिए धन्यवाद